राम एक बहुत न्याय प्री और खयाल रखने वाले राजा माने जाते थे कुट्टे ने राम से कहा, हे राम, मैं न्याय चाहता हूँ बिना किसी वज़े के मेरे उपर हमला हुआ है मैं बस यू ही बैठा हुआ था सरवार्थ सिद्ध ने कहा, जी हाँ मैं उस अपराद का दोशी हूँ, जिसका आरोब कुट्टे ने मुझ पर लगाया है तो दर्बारियों ने पूछा, ये कैसा फैसला है? क्या ये तंड है? वो आदमी तो बहुत खुश है राम एक बहुत न्याय प्री और खयाल रखने वाले राजा माने जाते थे हर दिन वो दर्बार में बेटकर लोगों की समस्याएं सुलजाने की कोशिश करते थे तो एक दिन, दिन के अंत में शाम को जब वो दर्बार की कार्यवाईउं को खत्म करने वाले थे जब उन्होंने सभी लोगों के साथ काम पूरे कर लिये तब उन्होंने अपने प्रती गेहरा समर्पन रखने वाले भाई लक्षमन से कहा कि बाहर बरामदे में जाकर देखो कि कोई इंतजार तो नहीं कर रहा है लक्षमन बाहर गए इधर उधर देखा और वापस आकर कहा वहां और कोई नहीं है हमारा आज का काम खत्म हो गया है राम ने कहा फिर से जाकर देखो शायद कोई हो ये कुछ अटपटी बात थी वो बस अभी देखकर आये थे फिर से राम कह रहे हैं कि जाकर देखो तो लक्षमन फिर से गए और आसपास देखा वहां कोई नहीं था वो बस लोटने ही वाले थे कि उनका ध्यान वहां बैठे एक कुट्टे पर गया जिसका चहरा बहुत उदास था और जिसके सिर पर एक घाव था तब उन्होंने कुट्टे को देखा और उससे पूछा क्या तुम किसी चीज का इंतजार कर रहे हो कुट्टा बोल पड़ा और उसने कहा हाँ मैं राम से न्याय चाहता हूँ तब लक्ष्मन ने कहा तुम अंदर आ जाओ और वो उसे दर्बार मिले गए कुट्टे ने आकर राम को प्रणाम किया और राम से कहा हे राम मैं न्याय चाहता हूँ बिना किसी वज़े के मेरे उपर हमला हुआ है मैं बस यूँ ही बैठा हुआ था एक आदमी जिसका नाम सरवार्थ सिद्ध है उसने आकर मेरे सिर पर बेवज़े ही डंडे से मार दिया मैं बस बैठा हुआ था मैं न्याय चाहता हूँ तुरंत राम ने सरवार्थ सिद्ध को खोजने के लिए लोग भेजे वो एक बिखारी था उसे दरबार में लाया गया तो राम ने पूछा तुम अपने पक्ष में क्या कहना चाहते हो ये कुत्ता कह रहा है कि तुमने बेवज़े उसे मारा है सरवार्थ सिद्ध ने कहा जी हाँ मैं उस अपराद का दोशी हूँ जिसका आरोप कुत्ते ने मुझ पर लगाया है मैं भूग से तड़प रहा था मैं गुस्से में था और हताश था ये कुत्ता मेरे रास्ते में बैठा हुआ था तो गुस्से और हताशा में मैंने बिना किसी वज़े के इस कुत्ते के सिर पर डंडा मार दिया अब जो भी डंड देना चाहते हैं कृपया मुझे दीजे तब राम ने इस मामले को मंत्रियों और दर्बारियों के सामने रखा और कहा आप इस बिखारी के लिए क्या दंड दे करना चाहते हैं उन सब ने इस पर विचार किया और कहा एक पल रुकिए ये बहुत पीचीदा मामला है पहली बात है कि इस मामले में एक इनसान और एक कुत्ता शामिल है तो जो नियम कानून हम आम तोर पर जानते हैं वो इसमें लागू नहीं होते तो एक राजा के रूप में ये आपका अधिकार है कि आप इसका फैसला करें राम ने कुत्ते से पूछा तुम क्या कहते हो क्या तुम्हारे पास कोई सुजाव है कुत्ते ने कहा जी हाँ इस आदमी के लिए मेरे पास एक उचित दंड है वो क्या है हमें बताओ तो कुत्ते ने कहा उसे कलिंजर मठ का मुख्य महंत बना दीजे राम ने कहा ऐसा ही किया जाए और बिखारी को कलिंजर मठ का मठाधीश बना दिया गया जो एक बहुत प्रतिष्ठित मठ था तो राम ने बिखारी को एक हाथी दे दिया वो इस दंड से बहुत खुश होकर हाथी पर सवार हो गया और बहुत प्रसन्नता से मठ की ओर चल दिया तो दर्बारियों ने पूछा ये कैसा फैसला है क्या ये दंड है वो आदमी तो बहुत खुश है तब राम ने कुट्टे को कहा तुम खुद इस फैसले को स्पष्ट करो कुट्टे ने कहा अपने पिछले जनम में मैं कलिंजर मठ का मठादीश था और मैं वहां इसलिए गया था क्यूंकि मैं अपने आध्यात में कल्यान के प्रती वाकई समर्पित था और उस मठ के प्रती भी जो कई दूसरे लोगों को उनके आध्यात में कल्यान में सहायता कर रहा था मैं वहां प्रतिबद्ध हो कर गया था कि खुद को और हर किसी को ये संभावना प्रदान करूँगा और मैंने इसके लिए मेहनत की और अपनी ओर से सर्वोत्तम किया लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए धीरे धीरे मेरे मन के दूसरे विजार कभी कभार मुझ पर हावी होने लगे अधिकतर तो मैं अपने लक्षे पर टिका रहता था लेकिन कभी कभार वो मुझ पर हावी हो जाते थे मुख्य महन्त बनने के साथ साथ मुझे जो नाम और प्रसिद्धी मिली उसने मुझ पर प्रभाव डाला कई बार मेरे बजाए मेरा अहंकार काम करने लगता था कई बार मेरे पद के कारण लोगों द्वारा दी गई सरल सी पहचान से मुझे अच्छा लगने लगता था लोग मुझे एक पवित्रा आदमी मानकर वैसा बरताव करने लगे मैं अपने भीतर जानता था कि मैं वैसा नहीं हूँ लेकिन मैं वैसा बरताव करने लगा उन चीजों की मांग करने लगा जो आम तोर पर एक पवित्र व्यक्ति के पास होती है मैंने खुद को अपने संपूरुन रूपांतरन की और प्रतिबध नहीं किया लेकिन वैसा होने का दिखावा करने लगा और वैसे भी लोगों ने मेरा साथ दिया ऐसी चीजें हुई और खुद के आध्यात में कल्यान के प्रति और अपने आसपास के लोगों के प्रति मेरी प्रतिबधता धीरे धीरे कम हो गई कई मौकों पर मैंने खुद को मार्ग पर वापस लाने की कोशिश की लेकिन अपने चारों और मौझूद जबरदस्त पहचान में मैं कहीं खो गया था और ये सरवर्थ सिद्ध इस बिखारी के अंदर गुस्सा है इसमें अहंकार है इसमें हताश होने की शमता है तो मैं जानता हूँ कि वो खुद को दंड देगा जैसे मैंने दिया तो ये उसके लिए सबसे अच्छा दंड है उसे कलिंजर मठ का मठाधीश बनने दीजे लोग खुद को असाधारन मात्रा में दंड दे देते हैं खुद पर पीड़ा और कश्ट ले आते हैं पर जरूरी नहीं है कि उनका जीवन बुरे कामों में लगा हुआ हो हो सकता है कि जीवन आध्यात्मिक कल्यान के लिए प्रतिपद्ध हो हो सकता है कि जीवन कई अच्छे कामों में लगा हुआ हो पर रोज वो कुछ चुनते हैं और फिर कुछ और चुन लेते हैं वो अपने भाग्य को एक दिशा में ढलने नहीं देते। वो लगातार मार्ग से गिरकर और वापस आकर गिरकर और वापस आकर खुद को अस्थिर बनाते रहते हैं। वो खुद पर असाधारन परेशानिया ले आते हैं। इसलिए नहीं कि उनमें कोई बुराई है। कि जो चीज आकार ले रही हैं, उसे बार बार हिलाना। हर बार जब आप चुनते हैं और त्याग देते हैं, आप अपने भाग्य की दिशा को बिगार देते हैं। बहुत सारी साधना और कई चीजें करने के बाद आप एक निराशा की स्थिती का सामना करते हैं। कोई स्थिती निराश करने वाली नहीं होती, अगर आप किसी स्थिती को देखकर निराश हो जाते हैं, और आप उस मार्ग को त्याग देते हैं, जो आपने चुना हैं, कल सुभः फिर आप मार्ग पर चल देते हैं, लेकिन कुछ घंटों के लिए मार्ग को त्याग देने से, आपने अपने भाग्य के बनने को, अपने भाग्य की दिशा को अस्थिर कर दिया है। एक प्रतिबध मन, एक ऐसा मन जिसकी प्रतिबध दास थाई है और जो हमेशा के लिए चुन लेता है। चुनाव करने के बाद आप खुद को चुनाव विहीन बना लेते हैं। ऐसा मन भाग्य को उस तरह से बहने देगा जिस तरह से आपने चुनाए हैं।